Hello friends, आपके अपने ही चैनल ठीक है में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्या सीटेट में पास जो नहीं हुए हैं क्या वो बिहार शिक्षक बहाली में शामिल हो सकते हैं, तो इसका जवाब मिलेगा आपको इस वीडियो में। जी हाँ, मैं सही कर रहा हूँ, आपने सही सुना। जो सीटेट में फेल हो चुके हैं, 82 मार्क्स नहीं लाए हैं, उससे कम लाए हैं, वो अभ्यर्थी भी बिहार में एलिजिबिलिटी रखते हैं। आगे बात करेंगे इस वीडियो में, विस्तृत से चर्चा करेंगे। आप हमारे चैनल पे बने रहें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि हमारी आ, हौसला अफजाई होती है आपके सपोर्ट से। और दोस्तों, आपसे हमली रिक्वेस्ट है, एक दूसरे का पूरक बने रहें। और एस टी टी सेकेंडरी का जो आपको वैकेंसी है, नोटिफिकेशन जो नहीं आ रही है, उसका एक ही मसला है, हम लोग में एकता की कमी है। सीधे वीडियो की तरफ रुख करते हैं। मैंने जो आपको बात कहा कि जो सीटेट अभ्यर्थी जो हैं, जो सीटेट दिए थे वे 82 मार्क्स अगर नहीं लाएँ, उससे कम लाएँ, वो भी आपको एलिजिबिलिटी रखते हैं। कौन अभ्यर्थी एलिजिबिलिटी रखते हैं, इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दैनिक भास्कर का ये आर्टिकल काफ़ी खास मायने रखती है, हम पढ़ेंगे। आप सभी को मालूम है, पिछले दिनों आ, हम सबों को ये बात ज्ञात हुआ कि शिक्षा मंत्री ने आ, जो विधानसभा में कहा था कि बीटेट नहीं करवाएंगे 7th phase से पहले, वो सच साबित हुई। अधिसूचना उन्होंने जारी कर दी और उन उसमें कहा गया है कि सीटेट के आधार पर ही बहाली होगी। लेकिन जो सीटेट पास नहीं है, क्या शिक्षक बहाली में, बिहार शिक्षक बहाली में शामिल हो सकते हैं? तो इसका आंसर है जी हाँ। कौन लोग होंगे, इस बात पर चर्चा करेंगे हम। और शिक्षा मंत्री के द्वारा बयान फिर जारी किया गया कि अधिसूचना जारी होगी बीटेट की, लेकिन 7th phase के बाद होगी। अब यहाँ देख सकते हैं शिक्षा विभाग का फैसला, पहले से टीईटी पास को भी मिलेगा मौका, बिहार में अब नहीं होगी टीईटी, सीटेट से ही शिक्षकों की बहाली, इस बात से हम लोग ज्ञात हैं। कुछ क्वेश्चंस हैं दैनिक भास्कर के द्वारा पूछा गया, ये आर्टिकल छापा गया है। क्वेश्चंस जो साधारण अभ्यर्थियों के सवाल हैं, जिसके अक्सर हम लोग को जवाब नहीं मिल पाते हैं, उनके जवाब है और इसका जवाब दिए हैं दैनिक भास्कर के एक्सपर्ट आर से सिंह, जो शिक्षा विभाग के पूर्व संयुक्त सचिव हैं, निदेशक हैं आनंद कौशल सिंह, जो पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष हैं, और अश्वनी पांडे प्रवक्ता टीटी एसटीटी उत्तीर्ण शिक्षक संघ है। तो क्या कुछ सवाल है एस टी टी अभ्यर्थियों या आम अभ्यर्थियों का, जिसका जवाब दिए हैं। तो टीटी नहीं होने से क्षेत्रीय भाषी स्टूडेंट पर क्या होगा असर? आप देख सकते हैं हेडलाइन से कि टीटी नहीं होने से भोजपुरी और मैथिली भाषा के छात्रों का नुकसान होगा। बेशक होगा। जहां सरकार बीटेट का हवाला दी है कि नहीं होगा, सीटेट के अब आधार पे ही हम करेंगे। जहां सीटेट साल में 2 बार आती थी, इस बार अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आई। अब उम्मीद है कि 1-2 बाद महीना नोटिफिकेशन आएगी और उसका एग्ज़ाम दिसंबर में लिया जाएगा। यानी साल में 2 साल से कंटिन्यू एक बार ही एग्ज़ाम ली जा रही है, जो सरासर गलत है। बहुत सारे अभ्यर्थी इस आस में बैठे हुए थे कि टीईटी पास करके शिक्षक बहाली प्रक्रिया में शामिल होंगे, लेकिन इस उम्मीद पर पानी फिरता नजर हुआ।
आ गया। टीटी नहीं होने से क्षेत्रीय भाषी स्टूडेंट पे क्या होगा सर? सीटेट में मैथिली और भोजपुरी भाषा के प्रश्न नहीं होते हैं, ऐसे में इन विषयों के विद्यार्थियों को थोड़ा नुकसान होगा। इन दो भाषाओं को बोलने वालों की संख्या बिहार की कुल आबादी की करीब पचास प्रतिशत है। एकदम सही बात इन्होंने कहा है। सीटेट बीटेट दोनों समान है क्या? हाँ, राज्य के प्रारंभिक स्कूल एक से कक्षा आठ तक में शिक्षक बहाली के लिए सीटेट या बीटेट पास को शामिल होना आ, समान मौका मिलता है। बात तो सही है। अब दोस्तों आपको बता दें, मैंने जो जिक्र किया था कि सीटेट बीटेट दोनों सम बीटेट सीटेट में पास हैं, बीटेट में फेल हैं, एट्टी टू मार्क्स नहीं लाए हैं, वो भी बिहार में पास है। वो कैसे आपको बता दूं, ये आपको बिरासी और नब्बे सीटेट केंद्र सरकार ने मिनिमम अर्हता रखी है। ओबीसी के लिए बिरासी और जनरल के लिए नब्बे, जो लाएगा वो पास होगा सीटेट केंद्र सरकार ने। लेकिन जो आपको एस टी एस सी बिहार के हैं वो सेवेंटी फाइव मार्क्स लाते हैं या एट्टी टू से कम लाए हैं, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी एट या एट्टी वन लाए हैं, केंद्र सरकार में भले वो फेल हों, लेकिन बिहार सरकार उनको शिक्षक बहाली प्रक्रिया में शामिल होने का मौका दे रही है, बशर्ते कि वो अंक पत्र सीटेट वाला उन प्रस्तुत करे, शामिल करे काउंसलिंग के समय, और पचहत्तर, अठहत्तर, इक्यासी वाला भी पास है उनको भी ले लिया जाएगा। उनके पास सर्टिफिकेट नहीं मिलेगी केंद्र के द्वारा, सरकार के द्वारा, यही अंक पत्र उनको काम आने वाला है। तो आगे देखिए क्या कुछ कहा जा रहा है कि क्या सीटेट और बीटेट का सिलेबस अलग अलग है। सीटेट में एनसीईआरटी जबकि बीटेट में बिहार बोर्ड के मैट्रिक और इंटर के सिलेबस पर प्रश्न पूछे जाते हैं। और आगामी सातवें चरण की शिक्षक बहाली पर भी असर होगा? हाँ, हो सकता है। सातवें चरण की बहाली के पहले बीटेट ली जाती तो महिला, एससी, एसटी अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पर्याप्त अभ्यर्थी मिल सकते थे। सामान्य एवं अन्य वर्ग में भी सीटों की तुलना में पर्याप्त अभ्यर्थी मिल जाते, लेकिन यह न होने से ऐसा नहीं होगा। हाल ही में डीएलएड और बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थियों पर क्या असर? दो हज़ार सत्रह, उन्नीस, उन्नीस, इक्कीस और बीस, बाईस में डीएलएड और बीएड पास अभ्यर्थियों को नुकसान होगा। बीटेट होने पर इन्हें इसमें शामिल होने का मौका मिलता। बहुत सारे अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे कि बीटेट होगा इस सब सेशन के तो हम शामिल होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नज़र होते हुए नहीं आ रहा है। खैर कोई बात नहीं है। प्रारंभिक स्कूल में शिक्षक बहाली के लिए बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा अब नहीं होगी। हम लोगों को एकजुटता नहीं है दोस्तों, अगर एकजुटता रहती तो ऐसे सरकार कोई भी फैसला लेने से पहले सोचती। शिक्षा विभाग का तर्क है कि केंद्र सरकार हर साल में केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सीटेट लेती है, इसलिए राज्य सरकार द्वारा अलग से टीटी लेने की आवश्यकता नहीं है। तो उसी बात को विभिन्न अखबारों ने दोहराया है। और इस बाबत प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश ने बिहार बोर्ड के सचिव को पत्र भेज दिया। इसमें बोर्ड ने हाईकोर्ट के आदेश के आधार पर टीटी आयोजित आयोजित करने को लेकर मार्गदर्शन मांगा था। पत्र में यह भी कहा गया कि भविष्य में विभाग आवश्यकता आधारित टीटी आयोजित करने का विचार कर निर्णय लेगा। छब्बीस अप्रैल को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में अलग से यहाँ पे बोला जा रहा है टीटी आयोजित करने का निर्णय लेगा, यानी पत्र में यह भी कहा है कि भविष्य में विभाग आवश्यकता आधारित टीटी आयोजित करने का विचार जरूर करेगा। 26 अप्रैल को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुई बैठक में अलग से टीटी न लेने का निर्णय अभी फिलहाल किया गया है। आगे कुछ है कि सीटेट में मैथिली और भोजपुरी क्यों नहीं। नई शिक्षा नीति 2020 में प्रारंभिक कक्षाओं के बच्चों को क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाने और समझाने पर जोर है। ऐसे में बीटेट आयोजित नहीं होगी तो भोजपुरी और मैथिली भाषी शिक्षक कैसे बनेंगे? क्यों नहीं सीटेट में मैथिली और भोजपुरी है? आपको पता है बिहार में अभी नियमावली 2020 ही लागू है और इसी अनुसार शायद बहाली हो। अभी तक तो नियम में कोई सुधार नहीं हुआ है। नई शिक्षा नीति जब लागू होगी तब मामला कुछ और होगा। अन्य राज्यों में क्या है, यूपी में यूपी टेट, राजस्थान में आरईटी, झारखंड में झारखंड टेट, इसी तरह अन्य राज्यों में टीटी होता है। शिक्षक भर्ती के लिए पहले टीटी का आयोजन इन राज्यों में होता ही है। एनसीटी की गाइडलाइन के बिना पात्रता परीक्षा किए शिक्षक नहीं बन सकते हैं। तो आप बिहार में ही एक नहीं हो रहा, यूपी टेट भी हुआ है। पंद्रह से सत्रह हज़ार सीटेट पास है, साल में दो बार सीटेट ली जाती है, लेकिन कोरोना के कारण इसमें बाधा आई। दिसंबर 2019 के बाद जनवरी 2021 और दिसंबर 2021 में हुई। बिहार में एक से डेढ़ लाख अभ्यर्थी सीटेट में पास सालाना होते हैं, इसमें पंद्रह से सत्रह हज़ार पास होते हैं, यानी सालाना शामिल होते हैं डेढ़ लाख और पंद्रह से सत्रह हज़ार पास होते हैं। कुछ ये था। आगे की खबर है कि एस टी टी अभ्यर्थियों ने सब्जी बेच किया प्रदर्शन। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे सीटेट में फेल है फिर भी बिहार में पास है, आपको इस बात से ज्ञात हो चुकी होगी। अब यहाँ आपने देखा होगा कि कल जो हमारे पप्पू यादव जी हैं उन्होंने धरना प्रदर्शन अभ्यर्थियों के साथ सब्जी बेचा और कहा कि जब रोजगार नहीं मिलेगा तो अभ्यर्थी यही तो करेंगे। जाप प्रमुख पप्पू यादव भी अभ्यर्थियों के समर्थन में धरना स्थल पर पहुंचे। अभ्यर्थियों की मुख्य मांग एस टी टी दो हज़ार उन्नीस की बहाली मार्क्स के आधार पर करने की है। छात्रों ने कहा कि सरकार 2019 के परीक्षा परिणाम में चयनित होने के एक साल के बाद भी बहाली शुरू नहीं की है। तमाम अभ्यर्थी लगातार धरना दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एकजुटता नहीं है, ग्रुप में बटे हुए हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं बिहार में नहीं होगा टीटी, अब सीटीटी से बन सकेंगे शिक्षक। यहाँ भी वही खबर है जो अन्य खबरों में अन्य खबरों में देखें हम लोग, लगभग यही है। आज से खुल जाएंगे जिले के सभी स्कूल। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि जो अभ्यर्थी सीटेट पास नहीं है, 75 और 76, 78, 81 लाए हैं, लेकिन वो एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं, तो निसंदेह रहे आपका बिहार शिक्षक बहाली पात्रता परीक्षा ये शिक्षक बहाली में आप शामिल होइएगा और आप आ, सारा अर्हता रखते हैं तो आप नौकरी भी पा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। धन्यवाद।